Hi and welcome all of you to our study channel Mechanical Coach. आज हम thermodynamics में first law of thermodynamics को कवर करने वाले हैं। तो first law of thermodynamics में बेसिकली क्या होता है, उसका स्टेटमेंट क्या होते हैं, ओपन सिस्टम क्या होता है, क्लोज सिस्टम क्या होता है, उसमें thermodynamics लॉ कैसे अप्लाई होता है, ये सब चीज़ें हम first law of thermodynamics में देखने वाले हैं। तो first law of thermodynamics is a application of law of energy of conservation. जो law of energy of conservation है उसका एप्लीकेशन है first law of thermodynamics. तो law of conservation of energy क्या है? Energy neither be created not be destroyed, it can only transfer from one form to another form. मतलब एनर्जी को हम क्रिएट भी नहीं कर सकते हैं और एनर्जी को हम डिस्ट्रॉय भी नहीं कर सकते हैं, बट एनर्जी को हम किसी एक फॉर्म से दूसरे फॉर्म में ट्रांसफ़र कर सकते हैं। जैसे हीट, हीट को हम क्रिएट भी नहीं कर सकते हैं और डिस्ट्रॉय भी नहीं कर सकते क्योंकि heat is a form of energy. अब आप बोलेंगे सर मैं आग लगाता हूँ तो हीट तो मैं क्रिएट कर सकता हूँ, बट इसके लिए किसी न किसी एनर्जी का आप यूज़ कर रहे हो, तो एक एनर्जी दूसरे एनर्जी में ट्रांसफ़र हो रही है, आप खुद से ही कोई हीट क्रिएट नहीं कर रहे हो। तो जो laws of conservation of energy था वो यही बोलता है कि energy can not be created not be destroyed, it can only transfer from one form to another form. जैसे कि हम हीट को वर्क में कन्वर्ट कर सकते हैं तो heat is a form of energy and work is also form of energy. तो एक एनर्जी को दूसरे एनर्जी में हम कन्वर्ट कर सकते हैं, बट एनर्जी को हम क्रिएट नहीं कर सकते हैं और डिस्ट्रॉयड भी नहीं कर सकते हैं, और उसका ही एप्लीकेशन है first law of thermodynamics. अब first law of thermodynamics आज जो देखेंगे हम वो टोटली डिपेंड होगा on close system, on close system. अब क्लोज सिस्टम और ओपन सिस्टम ऑलरेडी मैंने बताया है, फिर भी एक यहाँ पे बताता हूँ कि close system is a system in which in which only energy can transfer across the boundary और transfer across the system and surrounding. तो उस सिस्टम को हम बोलते हैं क्लोज सिस्टम। ये मेरे पास अगर कोई मेरा एक सिस्टम है तो इस सिस्टम में केवल और केवल एनर्जी ट्रांसफ़र हो सकता है और इस सिस्टम से केवल और केवल एनर्जी रिजेक्ट हो सकता है। मतलब अगर मैं यहाँ पे हीट ले लेता हूँ, अगर मैं हीट इनपुट देता हूँ तो वर्क आउटपुट मिलता है, तो हीट भी एनर्जी है, वर्क भी आउटपुट है। इस बाउंड्री को हम क्रॉस कर सकते हैं, बट यहाँ पे हम मास को ऐड नहीं कर सकते, ना तो मास ऐड होगा ना तो मास आउट होगा। ऐसे सिस्टम को हम बोलते हैं क्लोज सिस्टम। और आज हम जो first law of thermodynamics देंगे वो टोटली डिपेंड होगा क्लोज सिस्टम के ऊपर। क्लोज सिस्टम में जो first law of thermodynamics है वो कैसे अप्लाई होता है, इसको समझने के लिए यहाँ पे मैंने दो अलग-अलग एग्जाम्पल लिए हैं।
तो ये दो अलग अलग एग्जाम्पल एग्जाम्पल से हम क्लोज सिस्टम में जो टू स्टेटमेंट होंगे फर्स्ट लॉ ऑफ thermodynamics के, उसको देखेंगे। तो फर्स्ट इस एग्जाम्पल को देख लेते हैं। यहाँ पे मैंने एक कंटेनर लिया है जिसके जो वॉल्स मैंने बनाए हैं, ये जो आप रेड कलर में दिख रहे दिखाई दिए हैं यहाँ पे, ये जो वॉल्स है, ये जो वॉल होंगे वो एडियाबैटिक होंगे, मतलब यहाँ पे इस वॉल पे कहीं पे भी हीट ट्रांसफ़र नहीं होगा, इस वॉल से कहीं कहीं से भी हीट ट्रांसफ़र नहीं होगा। इसे हम बोलेंगे adiabatic heat transfer is equal to zero, मतलब यहाँ से ना हीट अंदर आएगा ना हीट बाहर जाएगा, और क्लोज सिस्टम देख रहे हैं तो ना मास अंदर आएगा ना मास बाहर जाएगा। ये वॉल जो है वो टोटली एडियाबैटिक है। यहाँ पे मैंने एक स्टरर लगाया है और इसको कनेक्ट किया है एक वेट से, जिसे हम जूल्स एक्सपेरिमेंट बोलते हैं। जूल्स ने ये एक्सपेरिमेंट किया था और इसके बेसिस पे ही उसने लॉ को डिस्कवर किया था। अब ये जो वेट मैंने यहाँ नीचे लगाया है, इसका मास जो लगाया है, इसका वेट होगा मेरे पास M G, mass and acceleration due to gravity. अब ये वेट की वजह से ये कुछ ना कुछ नीचे नीचे आएगा और मान लेते हैं इसका जो नीचे नीचे आ रहा है ये यहाँ तक आ गया और इसने जो हाइट था वो एच कवर किया, इसका जो हाइट है वो एच कवर किया। अब यहाँ पे इसने कितना वर्क किया, work is equal to force into displacement. तो फोर्स मेरे पास यहाँ पे मैं अगर वर्क को लिखना चाहता हूँ तो वर्क है मेरे पास फोर्स मतलब एम इंटू जी, और यहाँ पे डिस्प्लेसमेंट हो रहा है एम जी, डिस्प्लेसमेंट हो रहा है एच। तो यहाँ पे मुझे टोटल फोर्स मिलेगा, टोटल वर्क डन मिलेगा एम जी एच। तो इतना वर्क मैंने यहाँ पे किया है। अब ये जो वर्क है ये नीचे आने से क्या होगा, ये रोप नीचे खींचेगा और नी, नीचे खींचने पे यहाँ पे मैंने ऐसा कुछ अरेंजमेंट करके रखा है कि ये जो स्टरर है ये इसके अंदर रोटेट हो जाएगा, ये जो स्टरर है इसके अंदर रोटेट हो जाएगा तो रोटेशनल वर्क मिलेगा। और रोटेशनल वर्क होने की वजह से ये जो अंदर का जो इसके अंदर कोई फ्लूइड होगा, चाहे वो लिक्विड हो गैस हो, तो ये मूवमेंट में आ जाएगा। ये यहाँ पे रोटेट करेगा तो इसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी, और अगर काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो हीट बढ़ेगी। ये मैंने आपको हीट वाले लेक्चर में बहुत अच्छे से बताया है। तो अगर इसकी काइनेटिक एनर्जी बढ़ेगी तो इसकी हीट चेंज होगी, और वो हीट बराबर होती है तो इसके अंदर की जो हीट होगी, बाहर तो कोई लॉसेस नहीं होगा क्योंकि हमने D Q is equal to zero लिया है। तो यहाँ पे जो हीट चेंजेस होगा, यहाँ पे जो हीट चेंज होगा वो इक्वल होगा M C V delta T के बराबर, M C V delta T के बराबर। तो यहाँ पे जो हीट चेंज होगा डी क्यू वो बराबर होगा M C V delta T के बराबर। अब इस एग्जाम्पल में मैं आपको ये बताना चाहता हूँ कि अगर मैं कोई वर्क सिस्टम को दे रहा हूँ, कोई वर्क सिस्टम को दे रहा हूँ, तो उस सिस्टम में जो हीट चेंज होगा वो उस वर्क के बराबर होगा। जो अगर मैं इस वर्क इस सिस्टम में देता हूँ तो ये पूरा का पूरा वर्क हीट में कन्वर्ट हो जा रहा है, पूरा का पूरा वर्क हीट में कन्वर्ट हो रहा है। मतलब यहाँ पे मैं बोल सकता हूँ डी डब्ल्यू मतलब जो वर्क था मेरे पास वो हीट में कन्वर्ट हो रहा है टोटली, और कोई लॉसेस नहीं है। तो हम फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में अगर कोई क्लोज सिस्टम है और साइक्लिक प्रोसेस एग्जीक्यूट हो रहा है तो उस केस में हम लिखते हैं cyclic integration of D W is equal to cyclic integration of D Q. मतलब अगर जितना वर्क मैं सप्लाई कर रहा हूँ उतना हीट मुझे यहाँ पे मिल रहा है, तो वर्क को हम टोटली हीट में कन्वर्ट कर सकते हैं। फर्स्ट एग्जांपल, वर्क से हम टोटली हीट में कन्वर्ट कर सकते हैं। For a close system executive a cyclic process, algebraic sum of work done is equal to algebraic sum of heat transfer. This is the first law of thermodynamics for closed system. अब सेकंड एग्जांपल की बात करते हैं। अभी हमने वर्क को हीट में ट्रांसफर किया है, अब हम हीट को वर्क में ट्रांसफर करेंगे। उसके बारे में फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स का स्टेटमेंट क्या है उसको देखेंगे। अब यहाँ पे एक कंटेनर है, इस पे मैंने एक पिस्टन लगाया हुआ है और उसके अंदर कुछ गैस भरा हुआ है। ये इनिशियल पोजीशन इसका जो भी होगा उसके अंदर प्रेशर, वॉल्यूम, टेम्परेचर जो भी होंगे वो एज इट इज रहेंगे। अब मैं क्या करता हूँ, इस कंटेनर को हीट कर देता हूँ, क्योंकि यहाँ पे हम वर्क को देख रहे थे, वर्क दे रहे थे और हीट आउटपुट निकाल रहे थे। अब मैं यहाँ पे इसको हीट सप्लाइड कर रहा हूँ। अब मैं क्या कर रहा हूँ, हीट सप्लाइड कर रहा हूँ। अब जब मैं इसको हीट सप्लाई करूँगा तो इसके अंदर के जो मॉलिक्यूल्स होंगे उनका टेम्परेचर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा। अगर प्रेशर बढ़ेगा तो ये इनको पुश करेंगे, मतलब ये, ये, ये खुद कुछ एनर्जी ले रहे हैं। अगर मैं हीट सप्लाई कर रहा हूँ तो ये, ये अपने पास खुद एनर्जी ले रहे हैं, वो कुछ ना कुछ एनर्जी अपने पास ले रहे हैं और कुछ एनर्जी वो इस पिस्टन को ट्रांसफर कर रहे हैं। हीट सप्लाई करता हूँ तो इसका टेम्परेचर, जो गैस होगा उसका टेम्परेचर बढ़ेगा, प्रेशर बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा, ये इसको पुश करेंगे। टेम्परेचर बढ़ेगा, वॉल्यूम बढ़ेगा, मतलब ये खुद कुछ ले रहा है और इसको पुश करके ये पिस्टन को यहाँ से ऊपर खींच रहा है। मान लेते हैं ये पिस्टन को हम जो ऊपर खींच रहा है वो हमारा वर्क डन है, मान लेते हैं नहीं वर्क डन ही है क्योंकि ये एम जी है, मतलब फोर्स है और कुछ ना कुछ डिस्प्लेसमेंट होगा, मतलब वर्क हो रहा है। तो ये जो पिस्टन को डिस्प्लेस कर रहा है तो वर्क कर रहा है, और इसका जो पहले इनिशियल टेम्परेचर होगा, इनिशियल प्रेशर होगा, इनिशियल वॉल्यूम होगा, वो भी चेंज हुआ है, मतलब वो कुछ ना कुछ खुद एनर्जी रख रहा है। यहाँ पे T two P two V two हो जाएगा, मतलब वो खुद कुछ एनर्जी ले रहा है और कुछ एनर्जी जो है वो वर्क करने में ट्रांसफर कर रहा है। तो यहाँ से हमें पता चल रहा है कि अगर मैं कुछ एनर्जी, कुछ हीट अगर किसी सिस्टम को सप्लाई कर रहा हूँ तो वो एनर्जी जो है वो कुछ एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है वर्क में, कुछ एनर्जी ट्रांसफ़र हो रही है वर्क में, और कुछ एनर्जी जो है वो एनर्जी ले रहा है, कुछ एनर्जी जो है वो एनर्जी स्टोर कर रहा है या वो एनर्जी खुद अपने पास रख रहे हैं वो गैस के मॉलिक्यूल्स। तो यहाँ से समझ में आ रहा है कि अगर मैं किसी सिस्टम को हीट देता हूँ तो वो वर्क और टोटल एनर्जी के बराबर होगी, और टोटल एनर्जी के बराबर होगी। According to first law of thermodynamics, if we supplied heat to a system, then it will be equal to work done and total change in energy of that system. This is also first law of thermodynamics. अब ये जो लॉ होगा dQ is equal to dW plus dE, तो यहाँ पे dW होगा वर्क डन, dQ होगा हीट। जो हीट सप्लाई है वर्क डन है, प्लस यहाँ पे जो एनर्जी आ रहा है इसे हम बोलेंगे टोटल एनर्जी। अब कितना एनर्जी कौन कौन ले रहा है वो है टोटल एनर्जी। अब उसके बारे में हम अभी देखेंगे कि ई एन, अब उसके बारे में हम देखते हैं कि ये टोटल एनर्जी क्या होता है। अब टोटल एनर्जी जो यहाँ पे लिखा है मैंने वो कुछ भी हो सकता है इसके अंदर का। अब एनर्जी हमने देखा था, एनर्जी टू फॉर्म्स में हम एनर्जी को लिख सकते हैं। एक होता है माइक्रोस्कोपिक एनर्जी और सेकंड होता है मैक्रोस्कोपिक एनर्जी। ओके, माइक्रोस्कोपिक और माइक्रोस्कोपिक एनर्जी, इसको भी मैंने डिटेल में बताया है। अगर आपको फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स को अच्छी तरह से समझना है तो मेरे जो पिछले लेक्चर लिए है हीट वर्क के, तो वो आपको देखने पड़ेंगे, तभी आप फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स को अच्छे से समझ सकते हो, क्योंकि इसमें हीट और वर्क का ही कंसेप्ट आता है। तो यहाँ पे माइक्रो और मैक्रो टू टाइप्स की एनर्जी होंगी टोटल एनर्जी में। अब माइक्रो एनर्जी में क्या होगा, इसके इंटरनल, मान लीजिए ये मेरे पास एक कोई मास है, तो इसके अंदर के जो स्मॉल स्मॉल पार्टिकल होंगे, माइक्रो पार्टिकल होंगे, उसमें उसके एनर्जी में जो चेंजेस होगा उसको हम बोलते हैं माइक्रोस्कोपिक। अब माइक्रोस्कोपिक एकदम इंटरनल है, इस आइटम के इंटरनल लेवल पे हो रहा है, तो इसे हम एक अलग टर्म ले लेते हैं, उसे हम बोलते हैं internal energy और डिनोट करते हैं यू से। इसे हम लेते हैं internal energy और डिनोट करते हैं यू से। तो यहाँ पे हम, मैं देख पा रहा हूँ जो टोटल एनर्जी है तो उसकी माइक्रोस्कोपिक जो एनर्जी होगी उसको हम बोलेंगे internal energy, और माइक्रोस्कोपिक मतलब बड़े लेवल पे जो एनर्जी हमारे पास होती है वो होती है potential energy plus kinetic energy, potential energy plus kinetic energy. अब टोटल एनर्जी मेरे पास मुझे मिल गई है internal energy plus potential energy को हम लिखते हैं one by sorry potential energy को हम लिखते हैं एम जी एच और काइनेटिक एनर्जी को लिखते हैं one by two M V square, M V square. अब यहाँ पे आप देख रहे हो potential energy is depend on mass, kinetic energy is depend on mass. और हम कौन सा सिस्टम ले रहे हैं? क्लोज सिस्टम ले रहे हैं। ओपन सिस्टम को हम बाद में स्टडी करने वाले, अभी हम क्लोज सिस्टम ले रहे हैं। तो क्लोज सिस्टम में मैंने आपको बताया है कि मास ना तो सिस्टम के अंदर जाता है ना मास सिस्टम के बाहर आता है, और उसी सिस्टम को हम बोलते हैं क्लोज सिस्टम। क्लोज सिस्टम तो ये जो मास है ये मास क्लोज सिस्टम के लिए निग्लिजिबल हो जाएगा, क्योंकि क्लोज सिस्टम में हम जनरली जो एक्सप्लेन करते हैं वो एनर्जी को करते हैं और मास को हम कांस्टेंट मान लेते हैं। तो मास में जो मास की वजह से जो एनर्जी चेंजेस होगी उसको हम निगलेक्ट कर देंगे, पोटेंशियल और काइनेटिक एनर्जी को जीरो कर देंगे in case of close system, क्योंकि वहाँ मास ट्रांसफर नहीं होता है। तो मेरे पास टोटल एनर्जी जो मिल रही थी D E is equal to ये हो जाएगा internal energy के बराबर, ये हो जाएगा internal energy के बराबर। और यहाँ से अगर मैं टोटल एनर्जी को internal energy के बराबर रखता हूँ तो मेरे पास इक्वेशन मिल जाएगा total heat supplied is equal to change in internal energy plus work done, change in internal energy plus work done. Okay, change in internal energy plus work done. तो यहाँ पे हमने जो अलग-अलग दो स्टेटमेंट यहाँ पे बोल सकते हैं first law of thermodynamics के, उसको हमने देखा है। तो फर्स्ट स्टेटमेंट thermodynamics laws बोल रहा है if a process execute, if a close process execute a cyclic process then its algebraic sum of work transfer is equal to algebraic sum of heat transfers. अगर कोई close system cyclic process execute कर रहा है तो उसका जो अल्जेब्रिक सम ऑफ वर्क होगा वो इज प्रोपोर्शनल या इक्वल टू होगा algebraic sum of heat transfer के बराबर। और सेकेंड में, सेकेंड स्टेटमेंट में फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स बोलता है net heat supplied to the system is equal to work done by that system and total energy change of a system. अब ये जो यहाँ पे मैं टोटल एनर्जी ले रहा हूँ और D Q is equal to D W plus D E जब होगा, जब मैं टोटल एनर्जी की बात करूँगा तब ये जो लॉ है वो रिवर्सिबल इरिवर्सिबल प्रोसेस के लिए भी एप्लीकेबल होगा, ओपन और क्लोज सिस्टम के लिए भी एप्लीकेबल होगा, क्योंकि यहाँ मैं टोटल एनर्जी लिख रहा हूँ। अगर मैं पर्टिकुलर क्लोज सिस्टम की बात करता हूँ तो net heat supplied is equal to change in internal energy plus work done होता है। Change in internal energy plus work done होता है, D Q is equal to change in internal energy plus D W. तो यहाँ से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल के आता है, हमारे पास अगर कोई वर्क डन है तो इसको हम टोटली कन्वर्ट कर रहे हैं हीट में। यहाँ से आप देख रहे हो work done is equal to heat है, algebraic sum of work done is equal to heat है। तो यहाँ से एक इंपॉर्टेंट पॉइंट निकल रहा है कि अगर मेरे पास कोई वर्क है तो मैं उसको टोटली कन्वर्ट कर सकता हूँ हीट में। अगर मेरे पास कोई वर्क है तो मैं इसको टोटली कन्वर्ट कर सकता हूँ हीट में। और यहाँ पे देख रहा हूँ अगर मेरे पास कोई हीट है तो इसको मैं टोटली कन्वर्ट नहीं कर पा रहा हूँ वर्क में, क्योंकि कुछ मेरा हीट लॉस हो रहा है change in internal energy. Change in internal energy के लिए मेरा कुछ हीट जाएगा और कुछ हीट का ही वर्क करूंगा, तो total heat is not converted into work. अगर मेरे पास कोई वर्क है तो उसको मैं टोटली कन्वर्ट कर रहा हूँ हीट में, बट मेरे पास कोई हीट है तो मैं इसको टोटली कन्वर्ट नहीं कर पा रहा हूँ वर्क में। इसीलिए वर्क को बोलते हैं high grade of energy. Work को क्या बोलेंगे? Work is high grade of energy. Work is high grade of energy, high grade of energy. क्यों? क्योंकि वर्क को हम टोटली हीट में कन्वर्ट कर रहे हैं, तो वर्क को हम बोलेंगे हाई ग्रेड ऑफ एनर्जी और हीट को हम बोलेंगे लो ग्रेड ऑफ एनर्जी, क्योंकि हीट को हम टोटली वर्क में कन्वर्ट नहीं कर पा रहे, तो इसे हम बोलेंगे लो ग्रेड ऑफ एनर्जी। अब यहाँ पे नेट हीट सप्लाइड जो change in internal energy plus work work done है। और हीट और वर्क जो है वो ट्रांजिशेंट एनर्जी के फॉर्म्स होते हैं। ट्रांजिशेंट एनर्जी, हीट और वर्क को हम बोल सकते हैं, जो हमारे पास हीट होता है, जो वर्क होता है, इसे हम बोल, बोलते हैं ट्रांजिशेंट एनर्जी, मतलब ट्रांसफर होने वाले एनर्जी। हीट और वर्क क्या है? ट्रांसफर होने वाले एनर्जी। इसके पास हीट होगा तो ये इसको देगा, ट्रांसमिट होगा। इसके पास यहाँ पे अगर देख रहे हैं तो कुछ यहाँ पे वर्क इसको, इसको फोर्स लग रहा था तो ये कुछ वर्क हो रहा है, तो डिस्प्लेसमेंट हो रहा है, मतलब एक मूवमेंट कर रहे हैं, एक दूसरे से ट्रांसफर हो रहे हैं। तो हीट और वर्क को हम बोलते हैं ट्रांजिशेंट एनर्जी। और जो ट्रांजिशेंट एनर्जी का फॉर्म होता है उसे हम प्रॉपर्टी नहीं बोल सकते। जो ट्रांजिशेंट एनर्जी होती है उसे हम प्रॉपर्टी नहीं बोलते हैं। और ट्रांजिशन जो एनर्जी होती है वो पाथ फंक्शन होती है, बाउंड्री फिनोमिना होती है, right. Transition energy path function और बाउंड्री फिनोमिना। तो यहाँ से हमें पता चल रहा है कि हीट और work is a path function, boundary phenomena है और इनएग्जैक्ट और इम्परफेक्ट डिफरेंशियल है। अब जो यहाँ पे मैंने Internal energy लिया है, Internal energy लिया है, तो यहाँ पे क्या होगा, ये होगी पाथ फंक्शन होगा, इनएग्जैक्ट डिफरेंशियल होगा और ये बाउंड्री फिनोमिना होंगे। इसको हम प्रॉपर्टी नहीं बोलेंगे। बट यहाँ पे मैंने जो Internal energy डेल्टा यू लिखा है, internal energy, change in internal energy, ये क्या है, मैंने आपको बताया था कि ये जो गैस को मैं हीट कर रहा हूँ तो ये अपने पास खुद एनर्जी कुछ स्टोर कर रहा है, उसका टेम्परेचर बढ़ा रहा है, प्रेशर बढ़ा रहा है, वॉल्यूम बढ़ा रहा है, मतलब उस कुछ ना कुछ एनर्जी उसके पास स्टोर कर रहा है। तो जो Internal energy होता है वो स्टोर एनर्जी का फॉर्म है। Internal energy जो है वो स्टोर्ड एनर्जी का फॉर्म है। तो जो स्टोर्ड एनर्जी होती है उसे हम प्रॉपर्टी ऑफ थर्मोडायनेमिक्स बोलते हैं। जो स्टोर्ड एनर्जी है वो प्रॉपर्टीज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स है, और अगर प्रॉपर्टीज है तो ये पॉइंट फंक्शन होगा और एग्जैक्ट डिफरेंशियल होगा। जो Internal energy है वो प्रॉपर्टीज होती है, प्रॉपर्टीज ऑफ थर्मोडायनेमिक्स होती है, तो इसे हम पॉइंट फंक्शन बोल सकते हैं और इसका जो डिफरेंशियल होगा वो एग्जैक्ट डिफरेंशियल होगा, इसका जो होगा वो एग्जैक्ट डिफरेंशियल होगा। ओके, तो यहाँ से हीट और वर्क जो है पाथ फंक्शन है, बाउंड्री फिनोमिना है, सिस्टम की प्रॉपर्टीज नहीं होते हैं और इनएग्जैक्ट और इम्परफेक्ट डिफरेंशियल होते हैं, ट्रांजिशन फॉर्म ऑफ एनर्जी होते हैं। अगर Internal energy की बात करता हूँ तो internal energy is a form of stored energy, इसीलिए हम उसको प्रॉपर्टीज ऑफ सिस्टम कह सकते हैं। Internal energy पॉइंट फंक्शन होता है, एग्जैक्ट डिफरेंशियल होता है। और एक Internal energy जो है वो आइडियल गैस की कंडीशन में टोटली डिपेंड होता है उसके टेम्परेचर पे। तो internal energy is directly proportional to temperature in case of ideal gas. तो यहाँ पे जितने भी इम्पोर्टेंट पॉइंट थे वो मैंने आपको फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में बता दिया है। अब एक ओवरलुक कर लेते हैं कि फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में हमें कौन-कौन से इंपॉर्टेंट पॉइंट्स यहाँ पे मिले हैं। तो फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से हमें फर्स्ट, फर्स्ट जो मिला है, जस्ट लोअर लुक, ओवरलुक कर लेते हैं कि इसे हम law of conservation of energy भी बोल सकते हैं, law of conservation of energy भी बोल सकते हैं, या फिर law of conservation of energy के application is a first law of thermodynamics. Second, first law of thermodynamics में हमने हीट जो कंसेप्ट हमें मिले है फर्स्ट लॉ से वो है heat and work transfer. Heat and work transfer ये इंपॉर्टेंट है, जरूर याद रखिएगा। हीट एंड वर्क ट्रांसफर की जो डायरेक्शन है वो हमें सेकेंड लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में मिलती है। हीट कहाँ से कहाँ फ्लो हो गई, वर्क कौन सी डायरेक्शन में कहाँ से फ्लो होगा, क्या होगा, ये सब हमें सेकेंड लॉ बताता है। बट फर्स्ट लॉ हमें बताता है हीट एंड वर्क को हम ट्रांसफर कर सकते हैं। ये हमें फर्स्ट लॉ का कंसेप्ट फर्स्ट लॉ से मिलता है। कई बार एमसीक्यू में ऐसा क्वेश्चन पूछा गया है कि heat and work transfer is associated with, तो it is associated with first law of thermodynamics. और हमें क्या मिला है, नया कुछ सीखने में मिला है थर्मोडायनेमिक्स में, वो मिला है हमें Internal energy. तो Internal energy का जो कंसेप्ट है वो भी हमें मिल जाता है फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से। Internal energy का जो कंसेप्ट है वो भी हमें मिल जाता है फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स पे। और एक कंसेप्ट होता है जो हमें फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स में मिलता है और उसे हम बोलते हैं enthalpy. ये अभी हम देखेंगे enthalpy, enthalpy, ओके। तो लॉ ऑफ कंजर्वेशन कह सकते हैं, हीट एंड वर्क ट्रांसफर का कंसेप्ट फर्स्ट लॉ से मिलता है, Internal energy का कंसेप्ट फर्स्ट लॉ से मिलता है, enthalpy का कंसेप्ट फर्स्ट लॉ से मिलता है। अगर कहीं आपको क्वेश्चन मिल जाता है फ्लो वर्क, तो फ्लो वर्क का भी कंसेप्ट हमें फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स से मिलता है। फ्लो वर्क क्या होगा ये हम अगले वीडियो में देखेंगे कि फ्लो वर्क और डिफरेंट डिफरेंट प्रोसेस में क्लोज सिस्टम के लिए वर्क क्या होगा वो हम अगले लेक्चर में देखेंगे। तो ये जो इम्पोर्टेंट पॉइंट थे फर्स्ट लॉ के वो मैंने आपको बता दिए हैं। आई होप आपको फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स समझ में आया होगा। अब हम थोड़ा सा enthalpy के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। एक छोटा सा पॉइंट है but it is associated with first law of thermodynamics.
Enthalpy is defined as a property of system. Enthalpy is a property of system which is equal to algebraic sum of which is equal to algebraic sum of internal energy and product of pressure and volume. तो enthalpy एक प्रॉपर्टी ऑफ सिस्टम है। अब प्रॉपर्टी है तो पॉइंट फंक्शन होगा, केवल इनिशियल और फाइनल स्टेट पे डिपेंड होगा, पाथ पे डिपेंड नहीं होगा, एग्जैक्ट डिफरेंशियल होगा। तो हम पॉइंट फंक्शन और पाथ फंक्शन में जब देख रहे थे तो हमने देखा था कि enthalpy is a point function. तो एक प्रॉपर्टी है और all properties are a point function. Enthalpy is a property of system which is equal to sum of internal energy plus product of pressure and volume. तो enthalpy को हम जनरली डिनोट करते हैं H से। तो enthalpy is equal to sum of internal energy, internal energy को डिनोट करते हैं U से, and product of pressure and volume, product of pressure and volume. इसे हम बोलते हैं enthalpy, इसे हम बोलते हैं enthalpy. तो enthalpy is equal to change, enthalpy is equal to internal energy plus product of pressure and volume. Enthalpy का जो यूनिट है वो होता है जूल्स। Enthalpy का जो यूनिट होता है वो होता है joules. In simple language, enthalpy is nothing but the total heat content in a body. In simple language, enthalpy is nothing but total heat, total heat content, content in body. अगर किसी बॉडी में कितना हीट समाया हुआ है उसका जो स्पेसिफिक टर्म होगा उसे हम बोलेंगे enthalpy, इसे हम बोलेंगे enthalpy. तो enthalpy हमें हीट के बारे में बताता है, टोटल हीट के बारे में इंफॉर्मेशन देता है और टोटल हीट को ही हम जनरली enthalpy बोलते हैं। और स्पेसिफिक लैंग्वेज में अगर enthalpy की डेफिनेशन की बात करते हैं तो enthalpy energy is equal to internal energy plus product of pressure and volume. तो हम ये जो enthalpy है इसे डायरेक्टली मेज़र नहीं कर सकते क्योंकि इसमें जो internal energy आ रहा है वो internal energy एक्सेसिबल नहीं होता है और मेजरेबल नहीं होता है, इजीली मेजर नहीं कर सकते internal energy को। तो हम जनरली जो enthalpy है उसको मेजर कर नहीं करते हैं, चेंज इन enthalpy को हम ज़्यादा मेजर करते हैं। चेंज इन enthalpy को हम मेजर करेंगे, वहाँ से हमें जो कितना हीट कौन से सिस्टम में ट्रांसफ़र हो रहा है उसके बारे में पता चलेगा। तो thank you for watching this video.